हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 3.4 का क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट देखो, सबसे पहले हमने यहाँ पे जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करने हैं। प्रिंसिपल सॉल्यूशन और जनरल सॉल्यूशन हम प्रीवियस क्वेश्चंस में सीख चुके हैं, ठीक है। उसी का यूज करते हुए हमने यहाँ पे जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करने हैं। अब जनरल सॉल्यूशन हम जो निकालते थे वो सिंपल थे, जैसे secant x equal to one by two दे दिया या टू दे दिया, उस तरीके से। बट यहाँ पे किस तरीके से निकालें वो चीज़ देखनी है हमें। तो चलिए देखते हैं। हमें क्वेश्चन गिवन है secant square two x equal to one minus tan two x. तो यहाँ पे क्या किया जाए, अब मुझे पता है सीकेंट स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या होता है। Secant square two x is equal to क्या हो जाएगा, one plus tan square two x. ये फॉर्मूला होता है, क्योंकि secant square x is equal to one plus tan square x होता है। डबल एंगल गिवन है तो डबल की फॉर्म में लिख दिया हमने, इसको यहाँ यूज कर लो। तो सीकेंट स्क्वायर टेन एक्स किसके इक्वल हो गया, one plus tan square two x equal to one minus tan two x. कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे इसको क्या करो, राइट साइड ले आओ, ओ लेफ्ट साइड। तो यहाँ पे देखो वन यहाँ भी पॉजिटिव है, यहाँ भी पॉजिटिव, कैंसिल हो जाएगा। बट कुछ बच्चे ये पूछते हैं सर दोनों पॉजिटिव है कैसे कैंसिल हो गए, कमेंट करके पूछते हैं बहुत सारे बच्चे। तो देखो ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, तो कैंसिल हो जाएगा। राइट अगर लेफ्ट अगर चीज हो तो इक्वल होनी चाहिए, दोनों पॉजिटिव हो या दोनों नेगेटिव तभी कैंसिल होंगे। एक साइड हो तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होना चाहिए, तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे क्या बच गया हमारे पास, tan square two x minus का टेन टू एक्स है, इस तरफ आएगा तो प्लस का tan two x is equal to किसके, जीरो के। अब यहाँ पे ये टेन स्क्वायर टू एक्स है, ये टेन टू एक्स है, तो कॉमन क्या आ जाएगा, टेन टू एक्स। तो यहाँ पे क्या बच गया, टेन टू एक्स प्लस में वन is equal to zero. देखो यहाँ पे इसको ऐसे मान लो x square plus x given है, तो एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकता हूं मैं, x into x plus x, तो कॉमन क्या आ गया एक्स, अंदर क्या हो गया एक्स प्लस वन। इस तरीके से किया है, ठीक है। अब यहाँ पे इनको इक्वल टू जीरो पुट करो, तो tan two x is equal to क्या आ गया जीरो, और दूसरा जो आ गया हमारा tan two x plus one is equal to zero. अब यहाँ पे देखो tan two x is equal to zero है, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अब sine x equal to zero और cos x equal to zero तो हमें जनरल सॉल्यूशन पता है, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, tan two x equal to zero कितने पे होता है, जीरो पे, तो टेन जीरो लिखेंगे इसको, क्लियर है। तो two x is equal to क्या आ गया यहाँ पे, सॉल्यूशन कैसे लिखा जाता है हमारा, एन पाई प्लस वाई, ऐसे ही तो लिखा जाता है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, two x equal to n pi plus में वाई की वैल्यू क्या है जीरो, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ गया एन पाई बाय टू। ये आ गया हमारा जनरल सॉल्यूशन और एन बिलोंग्स टू जेड।
एक तो आ गया, दूसरे पे चलते हैं। Tan two x plus one equal to zero है, तो यहां से देखते हैं tan two x equal to क्या आ गया, माइनस का वन, ठीक है। अब यहां पे टू एक्स को नीचे मत ले जाना क्योंकि यहां पे ये एंगल है, यहां पे टू होता ना तब चला जाता नीचे, ठीक है। अब यहां पे नेगेटिव एंगल देखो कितने पे होता है, माइनस वन कितने पे होता है, टेन पाई बाई फोर पे, तो इसको लिखो tan two x equal to minus का टेन पाई बाई फोर। फिर देखो यहां पे आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, ये तो टेन और कोट हो गया, हमारा टेन नेगेटिव चाहिए, तो नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट में होता है, सेकंड में होता, तो फोर्थ में भी है, बट पहले हमें फर्स्ट क्वाड्रेंट लेना है, मतलब जो इससे पहले पड़ता हो, तो सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में आप कैसे पहुंचेंगे, ये क्या होता है पाई, पाई में से कुछ सब्ट्रैक्ट करके सेकंड में जा सकते हैं, तो कर दो इसको, तो tan two x equal to tan of pi minus pi by four आ गया। प्रिंसिपल सॉल्यूशन निकालना हो तो pi minus pi by four देख लो क्या हो गया, थ्री पाई बाई फोर आ जाएगा, वो प्रिंसिपल सॉल्यूशन हो जाएगा। और दूसरा कैसे होगा principal solution, two pi minus pi by four करके आ जाएगा। अब हमें चाहिए जनरल सॉल्यूशन, तो टेन एक्स इक्वल टू अगर टेन वाई हो तो हमारा सॉल्यूशन क्या होता है, किस तरीके से लिखा जाता है वो देखो, x is equal to n pi plus y, ऐसे ही तो लिखते हैं। तो यहां पे देखो सॉल्यूशन क्या बन गया हमारा, यहां पे है हमारे पास टू एक्स, तो two x is equal to n pi plus में वाई क्या आएगा यहां से four pi minus pi three pi by four. हमें चाहिए एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा n pi by two plus में three pi by four two जा एट, तो ये आ गया हमारा जनरल सॉल्यूशन और n belongs to Z. I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से किया क्वेश्चन। कोई भी डाउट अगर लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं अपना क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन की स्टेटमेंट देखो क्या है, sine x plus sine three x plus sine five x equal to zero. Most important question है क्योंकि यहाँ पे छोटा सा हमारा जो है ट्विस्ट है क्वेश्चन के अंदर कि हम किन दो फंक्शंस पे अपना फॉर्मूला अप्लाई करें। देखो अगर मैं लेता हूं साइन एक्स और साइन सी थ्री एक्स, तो sine A plus sine B का फॉर्मूला लगेगा, और sine A plus sine B का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, two sine A plus B by two cos A minus B by two, A plus B by two. X और थ्री एक्स कितना हो जाएगा फोर एक्स, फोर एक्स को टू से डिवाइड करेंगे टू एक्स बनेगा, तो यहां पे तो फाइव एक्स है, तो हम इन दोनों का कॉम्बिनेशन नहीं लेंगे, हम कॉम्बिनेशन लेके चलेंगे साइन एक्स और साइन फाइव एक्स का। ध्यान से समझना, अभी आपको समझ में आ जाएगा सर ने क्यों लिया है। तो यहां पे कॉम्बिनेशन लिया मैंने sine x plus sine five x plus sine three x is equal to zero. यहां पे लगा दिया मैंने formula sine A plus sine B का, किसके इक्वल होता है two sine A plus B by two Cos A minus B by two. तो यहाँ पे देखो ए की जगह एक्स, बी की जगह फाइव एक्स, तो पुट करो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, two sine x plus five x by two और cos x minus five x by two और प्लस में sine three x is equal to zero के। यहां पे देखो क्या आया, टू साइन एक्स और फाइव एक्स कितना हो गया सिक्स एक्स, सिक्स एक्स को टू से डिवाइड किया तो कितना हो गया थ्री एक्स, इंटू में cos of x minus five x कितना होगा माइनस का फोर एक्स, माइनस के फोर एक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो माइनस का टू एक्स, और cos of minus two x किसके इक्वल होगा, कोस तो नेगेटिव को खा जाता है तो कोस ऑफ टू एक्स के। समझ में आ गया? तो यहां पे मैं डायरेक्टली लिख देता हूं cos of two x plus में sine of three x equal to zero. अब आपको समझ में आ गया होगा सर ने इनका कॉम्बिनेशन क्यों बनाया था। इनके कॉम्बिनेशन देखते देखो फाइव और वन सिक्स, सिक्स का हाफ थ्री, तो यहाँ पे sine three x sine three x दोनों में आ गया ना। अब कॉमन निकल जाएगा, पहले नहीं निकलता, तो यहाँ पे कॉमन आ गया हमारा साइन थ्री एक्स दोनों टर्म में से। अंदर क्या बच गया, two cos two x plus one is equal to zero. ठीक है, समझ में आ गया। अब यहां पे क्या करना है, हमने sine three x equal to zero put कर देना है और two cos two x plus one equal to zero. यहां से जनरल सॉल्यूशन हम इजीली निकाल लेंगे क्योंकि sine x equal to zero हो तो हमारा जनरल सॉल्यूशन क्या होता है एन पाई। तो three x is equal to क्या हो जाएगा एन पाई और एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एन पाई बाई थ्री और एन बिलोंग्स टू जेड। ये आ गया हमारा जनरल सॉल्यूशन। अब मेन जनरल सॉल्यूशन निकालना है इसका, चलो देखते हैं। Two cos two x is equal to क्या हो जाएगा, इस साइड माइनस वन जाएगा, cos two x is equal to क्या हो गया माइनस का वन बाई टू। नेगेटिव आते ही आपको क्या करना है, अपना आफ्टर स्कूल टू कॉलेज जरूर बना लेना है। After school to college, pen खत्म, अभी चेंज करते हैं। तो ये हो गया आफ्टर स्कूल टू कॉलेज। ठीक है, अब हमें कोस गिवन है, कोस कौन से में पॉजिटिव होता है, कोस और सीकेंट फोर्थ वाले में पॉजिटिव होते हैं, सेकंड और थर्ड में नेगेटिव होते हैं, हमें चाहिए नेगेटिव, ये चीज ध्यान रखनी है बस। अब देखो क्या करेंगे यहाँ पे, cos two x equal to यहाँ पे माइनस बाहर कोस ऑफ वन बाई टू कितने पे होता है पाई बाई थ्री पे। नेगेटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, cos of two x equal to, इसको कैसे लिख सकते हैं, कोस ऑफ, हमें जाना है सेकंड वाले में, थर्ड में बाद में आएंगे, जो पहले क्वाड्रेंट पड़ता है उसमें देखो नेगेटिव सबसे पहले इसमें आता है, तो यहां पे पहुंचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पाई में से कुछ सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो यहां पे लिख देंगे पाई माइनस ये वाला एंगल पाई बाय थ्री।
लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे देखो two x is equal to क्या आ गया, थ्री पाई माइनस पाई कितना हो गया, टू पाई बाई थ्री। कोस से कोस कैंसिल, तो two x is equal to two pi by three, और एक्स की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, two pi by three into two, two से टू कैंसिल मतलब पाई बाई थ्री। क्लियर। अब हम लिख देंगे general solution. General solution cos का कैसे लिखा जाता है, x is equal to n pi plus minus y. तो x is equal to क्या बन गया, n pi plus minus y की वैल्यू क्या आई, पाई बाई थ्री, और n belongs to z। ये बन गया हमारा जनरल सॉल्यूशन। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का भी लगता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट करके पूछें। क्लास एट्थ और नाइन्थ के बच्चों में प्लीज़ चैनल को भी शेयर करें, क्योंकि वहाँ पे भी बच्चों को अभी पता नहीं है कि एट्थ नाइन्थ की वीडियो nexaclasses पे अवेलेबल है। तो आपके भाई बहन हो या फिर आपके आस पड़ोस में या आपके कोई एट्थ नाइन्थ में कोई जानकार हो क्लास स्कूल के अंदर, तो उनको प्लीज़ बताएं कि nexaclasses से पढ़ें। यही आपका एक सपोर्ट चाहिए मुझे, अदरवाइज मैं आपके सपोर्ट के लिए रेडी हूँ। Thank you students for watching this video. Thanks.